Hello friends, welcome to my YouTube channel Sanskrit classes with doctor Susheela. आज हम गुण संधि के बारे में पढ़ेंगे। इससे पहला जो दीर्घ संधि थी, इससे पहले की वीडियो में हमने पढ़ाया, आप उसमें भी ज़रूर जाकर पढ़िए ताकि आपका संधि का चैप्टर तभी पूरा होगा जब आप ये लगातार संधि के चैप्टर को देखेंगे। और इन संधि के अंदर मैं आपको एक एक पॉइंट, एक एक नियम के अनुसार अच्छे से पढ़ाऊंगी ताकि आप कभी भी नहीं भूल पाएंगे। और एक बार ही आप अच्छे से याद कर लेंगे तो बस एग्ज़ाम में आपको केवल रिवाइज करना पड़ेगा, आप इन नियमों को कभी भूल नहीं पाएंगे। तो आइए शुरू करते हैं हम गुण संधि। ये स्वर संधि का दूसरा भेद है। पहला था हमारा दीर्घ संधि, अब दूसरा है इसका गुण संधि। जब ए प्लस ई ए और ए प्लस बड़ी ई ए हो जाता है, और आ के साथ छोटी ई जब जुड़ती है तो क्या बन जाता है? ए। आ के साथ छोटी ई या बड़ी ई जब मेल होता है या मेल करते हैं तो इसका बन जाता है ए। उसे हम गुण संधि कहते हैं। यानी ए के साथ चाहे छोटी ई आए चाहे बड़ी ई आए, और इसी तरह से आ के साथ चाहे छोटी ई आए या बड़ी ई आए, तो कौन सा अक्षर बनेगा? ए। उसी संधि को हम गुण संधि कहते हैं। जैसे देव जमा इंद्र, देव है, इधर ए है, इधर जमा के बाद ई है, तो क्या बनेगा? ए, देवेंद्र। फिर है गण प्लस ईश, यहाँ गण के अंदर ए है और जमा में बड़ी ई है, तो क्या बनेगा? ए, गणेश। गण जमा ईश है, गणेश है। इसी तरह से आ प्लस ई के बाद भी ए बनता है, जैसे महा प्लस इंद्र, महा में आ की आवाज़ आ रही है, इधर ई है, तो क्या बनेगा हमारा? ए। महा जमा इंद्र है, महेंद्र है। फिर है उमा प्लस ईश है, उमा के अंदर आ है, ईशा है, बड़ी ई है, तो क्या बनेगा? ए। उमा जमा ईश है, उमेश है। फिर है इसके अंदर हमारा नियम दो। जो नियम दूसरा है इसके अंदर, इसमें भी आपको नियम याद करना पड़ेगा। जब ए के साथ छोटा ऊ आ जाता है तो ओ बनता है, और ए के साथ बड़ा उ आ जाए तब भी ओ बनेगा, और आ के साथ छोटा उ आ जाए तब भी ओ बनेगा, और आ के साथ बड़ा उ आ जाए तब भी ओ बन जाता है। यानी कि गुण संधि के दूसरे नियम में हम ए के साथ चाहे छोटा उ आ जाए चाहे बड़ा उ आ जाए, या आ के साथ बड़ा उ आ जाए और ए के साथ, यानी कि ए और आ के साथ चाहे छोटा उ आए या बड़ा उ आए तो क्या बन जाएगा? ओ। ये गुण संधि का दूसरा नियम है। जैसे देखो, चंद्र जमा उदय, इसमें ए है इसमें उ है, तो क्या बन गया? ओ। चंद्र जमा उदय चंद्रोदय। जल जमा उर्मी जलोर्मी, इधर जल के साथ क्या है? ए की आवाज़ आ रही है, उर्मी में बड़ा उ है तो क्या बना? ओ। जल जमा उर्मी जलोर्मी। ऐसे ही महा जमा उदय महोदय, महा में आ है उदय में छोटा उ है तो क्या बना? ओ। महा जमा उदय महोदय। गंगा जमा उर्मी गंगोर्मी, आ प्लस उ, गंगा में आ की आवाज़ आ रही है, उर्मी में बड़ा उ है तो क्या बन गया? ओ। गंगा जमा उर्मी गंगोर्मी। फिर इसी का गुण संधि का हमारा तीसरा नियम है, जब ए के साथ री आ जाए अर बन जाता है, और आ के साथ री आ जाए तब भी अर बन जाए। यानी कि ए और आ के साथ जब री का मेल होता है तो कौन सा शब्द बनता है? अर। ये हमारी गुण संधि का तीसरा नियम है। जैसे सप्त जमा ऋषि, सप्त में ए है, ऋषि में री है, तो क्या बन गया? अर। ये र ऊपर की मात्रा में चला जाता, सप्त ऋषि। महाजमा ऋषि महर्षि, आ प्लस महा में आ की आवाज़ आ रही है, ऋषि में री है, तो क्या बन गया? अर। महाजमा ऋषि महर्षि। तो दोस्तों ये थी हमारी गुण संधि। तो आपको ये चैप्टर अच्छे से समझ में आ गया होगा, जो हमारी swar sandhi का दूसरा भेद है। तो आपको हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखकर बताइए, और अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नेक्स्ट वीडियोज़ का अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। नए टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में फिर हाजिर होंगे, तब तक के लिए आपका धन्यवाद।